Welcome back my dear kids with another chapter of our science book by Brain Root series. The name of our book is Science Spark Class 1 और हमारे चैप्टर का नाम है वी नीड वाटर. हमें पानी चाहिए। हम इन सबको जीने के लिए पानी की आवश्यकता पड़ती है। हम अपने रोज के बहुत सारे काम किसकी मदद से करते हैं? पानी की मदद से करते हैं। बच्चों, हमें पानी वेस्ट नहीं करना चाहिए, हमें पानी बचाना। In this chapter we will learn uses of water, where do we get water from and storage of water. First we will do warm up. Tigu is thirsty. Tigu क्या है? बहुत प्यासा है। Help him reach the pond. और पॉन्ड कहाँ पर है? यहाँ पर। अब आपको टीगू की हेल्प करनी है ताकि वो कहाँ पहुँच सके? पॉन्ड तक। तो आप ये एक्सरसाइज खुद करेंगे। Water is very important for all living things. सब लिविंग थिंग्स के लिए पानी बहुत ज़रूरी है। It is present in river, ponds, lake, seas and ocean. समुद्र, तालाब, झील, झरनों में क्या है? पानी है। It is one of the most important national resource for us. ये हमारे लिए सबसे ज़रूरी नेशनल रिसोर्स है। Now I will tell you uses of water. अब मैं आपको पानी के यूज बताऊंगी। We use water in many ways. हम बहुत तरह से पानी का इस्तेमाल करते हैं। All living things need water to live. सभी लिविंग थिंग्स को जीने के लिए पानी की आवश्यकता होती है। We need water for doing many things. हमें बहुत से काम करने के लिए पानी की आवश्यकता पड़ती है। We need water for bathing. नहाने के लिए हमें पानी चाहिए। We need water for drinking. पीने के लिए हमें पानी चाहिए। Water is used for watering plant. पेड़ पौधों को पानी देना है तो उसके लिए भी पानी चाहिए। खाना बनाने के लिए पानी चाहिए। Boat and ship moves on water. बड़े बड़े जहाज और नौका किस पर चलती हैं? वाटर पर, पानी पर। पुटिंग आउट फायर. अगर कहीं आग लग गई, आग को बुझाने के लिए हमें क्या चाहिए? हमें पानी चाहिए। Water has some other uses. पानी के कुछ और भी इस्तेमाल हैं। We need water to swim, to put out fire. हमें तैरने के लिए, आग बुझाने के लिए क्या चाहिए? पानी।
Also boat and ship sails on water. और शिप बोट्स किस पर चलती हैं? पानी पर चलती हैं। Where do we get water from? हमें पानी कहाँ से मिलता है? We get water from rain. हमें बारिश से पानी मिलता है। Rain fill up river, ponds and lake. बारिश से क्या भरते हैं? झील, तालाब और नदियाँ। The upper part of the mountains are covered with snow. पहाड़ों की जो ऊंचाई होती है, जो ऊंची चोटी होती है, वो किससे ढकी होती है? स्नो। स्नो मतलब बर्फ से। During summer the snow on the mountain melts and changes into water. और जब गर्मी पड़ती है बर्फ पिघलती है। वो किस रूप में पिघलती है? पानी के रूप में। बर्फ से पानी बनता है। This water comes down in the form of stream and river. और वो पानी झरनों और नदियों के द्वारा इकट्ठा हो जाता है। Water is also found under the ground. ज़मीन के अंदर भी पानी पाया जाता है। We get this water by digging wells. हमें ज़मीन से पानी कैसे मिलता है? जब हम कुआं खोदते हैं तो पानी को हम बाहर निकालते हैं। कहाँ से? ज़मीन के अंदर से। देखिए ये किसकी पिक्चर है? वेल। वेल मतलब कुआं। A deep hole dug to get water from underground is called a well. अब एक बहुत गहराई में बहुत बड़ा गड्ढा खोदा जाता है। किस लिए? पानी निकालने के लिए। क्या बनाया जाता है? कुआं बनाया जाता है। बहुत गहरा होता है कुआं। ज़मीन के बहुत अंदर पानी पाया जाता है, बहुत गहराई में। Now we will learn storage of water. पानी को कैसे स्टोर करते हैं, बचाते हैं या फिर इकट्ठा करते हैं। Water can be stored in many ways. पानी बहुत तरह से इकट्ठा किया जा सकता है। It can be stored in pots, bucket और टैंक इन आवर होम. अपने घरों में हम टंकी में, बाल्टी में और टब में पानी इकट्ठा करते हैं। Water can be also stored in dams. बड़ी बड़ी डैम्स में भी पानी को स्टोर किया जाता है। A dam is a wall built to hold back water and store it. Dams क्या है? एक बड़ी सी दीवार बना दी जाती है जो पानी को इकट्ठा करती है।
We should not waste water. हमें पानी खराब या बर्बाद नहीं करना चाहिए। We should not throw waste into well, lake, pond और रिवर। हमें कूड़ा, कचरा, गंदगी कहाँ नहीं फेंकनी चाहिए? झील, तालाबों और कुओं में, क्योंकि हमें नदियों से, झीलों से, तालाबों से क्या मिलता है? पानी मिलता है और उस पानी को हम पीते हैं। We should always keep them clean. हमें हमेशा नदी, तालाब, झरनों को साफ रखना चाहिए। हमें उनसे पीने का पानी मिलता है। Now time to test your skill. Write true or false for the following. Water is important for all of us. पानी हम सब के लिए ज़रूरी है। Yes, this is true. T R U E, true. Number two, we need water for drinking. हमें पीने के लिए पानी चाहिए। Yes, this is also true. Number three and number four you will do by yourself. Now time to go in flashback. चलिए जल्दी से फ्लैशबैक में चलते हैं। Rain water fills river, lake and pond. बारिश का पानी नदी, तालाब और झरनों को भरता है। We need water to drink, bath, wash, cook food, put on fire. Water can be stored in dam, bucket and tanks. पानी इकट्ठा किया जाता है डैम में, बाल्टी में और बड़े-बड़े टैंक्स में। We should not waste water. हमें पानी बर्बाद नहीं करना चाहिए। पानी बहुत ज़रूरी है बच्चों हमारे लिए। Now time to do some exercises. Number one, tick right the correct option. The main source of water on earth is. मुख्य स्रोत क्या है पानी का धरती पर? सी, रेन, रिवर या स्ट्रीम्स। सबसे मेन सोर्स है rain, R A I N, rain. Number two, melted ice water from mountain comes down in the form of streams, lake, oceans and pond. The correct option is option A, streams. Number three, dirty water make us. गंदा पानी हमें बनाता है कैसा? सिक, हेल्दी, फिट या smart? Number A, sick. Sick मतलब बीमार। Number four, you will do by yourself. Now exercise B, Choose the correct answer and fill in the blanks. सही आंसर को चुनिए और खाली स्थान भरिए। Number one, we get water from. हमें पानी मिलता है कहाँ से? ट्री से या रेन से? हमें पानी मिलता है रेन से। हम लिखेंगे R A I N rain. Number two, water is needed for. पानी की आवश्यकता क्यों पड़ती है? ईटिंग या ड्रिंकिंग? पानी की ज़रूरत पड़ती है हमें ड्रिंकिंग के लिए, पीने के लिए, तो हम यहाँ लिखेंगे drinking. Number three, we should drink dash water. हमें कैसा पानी पीना चाहिए, क्लीन या डर्टी? तो करेक्ट आंसर है clean, C L E A N, clean water. Now exercise C, look at the pictures and name the source of water. यहाँ पे कुछ पिक्चर्स बनी हुई हैं, आपको उनको देखना है, उनके नाम लिखने हैं। ये किस चीज़ की पिक्चर है जहाँ से हमें पानी मिलता है। तो सबसे पहली पिक्चर बताइए किसकी है। ये हम अपने स्कूल में, पार्क्स में, मंदिरों में देखते हैं। ये पिक्चर है हैंड पंप की, H A N D hand, P U M P pump. Number two, हम इसे खेतों में देखते हैं। ये है tubewell, T U B E tube, W E double L well. और नंबर थ्री पिक्चर किस चीज की है बताइए? Yes, you are right, number three picture है वेल की, कुएं की। Now exercise D, write two examples for each of the following. कुछ चीजें दी हुई हैं, उसके दो दो उदाहरण लिखने हैं। Number one, places from where we get water. वो दो जगहों के नाम लिखिए जहां से हमें पानी मिलता है। तो हमें पानी मिलता है रिवर से और पॉन्ड से, P O N D pond. Number two, things use to store water. दो चीज़ों के नाम बताइए जिसमें हम पानी को स्टोर करते हैं। तो वो है tanks, T A N K S tanks, और bucket, B U C K E T S bucket. Number three and number four you will do by yourself. Now time to do exercise E. Answer the following questions. So my dear kids, once again you will read your chapter carefully and exercise E you will do by yourself. So my dear kids, in this video we have learned about water and uses of water. हमने इस चैप्टर में पानी के बारे में पढ़ा, पानी के यूजेस के बारे में पढ़ा और क्या पढ़ा, सोर्सेज ऑफ वाटर के बारे में। I hope you learned so many things from this video. Stay tuned for next video. Till then, take care. Bye bye.